अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर में देखने जा रहे हैं कि हम साइंस की स्टोरी बुक्स को अपनी लिटरेसी क्लासरूम में कैसे लेकर आ सकते हैं और अगर वो Picture Books हों और एनिमल्स के बारे में हों तो उनके हमें पढ़ाने का क्या फ़ायदा है। जब हम बच्चों को Picture Books जो है इंट्रोड्यूस करवाते हैं तो ये एक अपॉर्चुनिटी हम बच्चों को देते हैं कि वो उन पिक्चर्स को प्रॉपरली ऑब्जर्व करते हैं, नंबर वन। नंबर टू, ऑब्जर्वेशन के बाद वो सवालात पूछते हैं। नंबर थ्री, वो कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हैं जो भी इस पिक्चर बुक के अंदर फैक्ट्स एंड फिगर्स दिए हुए हैं और जो इन्फॉर्मेशन दी हुई है उसको सामने रखते हुए प्रेडिक्शंस कर सकते हैं, कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हैं कि ये क्या चीज़ें हैं। और ये तमाम चीज़ें ऑब्जर्वेशन हो, आस्किंग क्वेश्चन हो, drawing conclusion on the data हो, ये तीनों की तीनों चीज़ें कहलाती हैं learning science. So story books एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी है जिसके थ्रू हम साइंस को लर्न कर सकते हैं, साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन को सीख सकते हैं, साइंटिफिक क्वेश्चन आस्किंग को सीख सकते हैं और डाटा को सामने रखते हुए कंक्लूजन निकालने को सीख सकते हैं। So that's the main purpose. जब हमारे पास किताबें मौजूद होती हैं, Picture Books मौजूद होती हैं, तो उसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि अब पिक्चर अगर रियल पिक्चर है तो बच्चा जो भी आप एनिमल उसको इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं उसको रियल तरीके से पिक्चर में देख सकता है, मल्टीपल साइंस में देख सकता है और वो ये देख सकता है कि ये जो क्लास जो को पिक्चर दिखाई जा रही है ये किस कदर कॉम्प्लिकेटेड है। अमूमन जब हमारे पास बहुत से एनिमल्स ऐसे होते हैं जो कि हम इतने बड़े साइज़ में नहीं देखते या हम उसे मैग्नीफाई करके नहीं देख सकते, आ, तो हम उसे उन पिक्चर बुक के अंदर देख सकते हैं और हम ये भी देख सकते हैं कि वो कितने इंट्रिकेट हैं। एनिमल्स इन रियल फॉर्म में कुछ इंसेक्ट्स हैं वो इस कदर छोटे होते हैं कि हम उनकी ब्यूटी या उनकी इंट्रिकेसी को ऑब्जर्व नहीं कर सकते, या कुछ एनिमल्स हैं, इंसेक्ट्स हैं, बर्ड्स हैं जो कि हमारे पास मौजूद ही नहीं होते हैं, हमारे आम जो हमारे इलाके हैं जहाँ हम रह रहे हैं, तो हम उनको देख ही नहीं पाते। पिक्चर्स बुक के थ्रू हम उन तमाम चीज़ों के बारे में हमें नॉलेज भी पता चलता है, वोकैबुलरी भी पता चलती है। स्पेशली पिक्चर बुक उन बच्चों के लिए बहुत बेहतर रहती हैं जो डायरेक्ट बुनियादी तौर पर एनिमल्स को देख के डर जाते हैं। जैसे कि अगर आप स्पाइडर के बारे में कोई बुक लेकर आते हैं तो बच्चे उस बुक को ज़रूर पढ़ेंगे, देखेंगे स्पाइडर की कैसी शेप्स होती हैं, फॉर्म्स होती हैं और जो स्पाइडर है वो कैसे दिखते हैं, आ, उनकी क्या फंक्शंस हैं, क्या एनाटॉमी है। डेफिनेटली बच्चे स्पाइडर से डरते हैं, वो डायरेक्टली उनको ऑब्जर्व करना उनके लिए मुश्किल होता है। बुक्स में ऐसे एनिमल्स, इंसेक्ट्स, बर्ड्स के बारे में आ, उनके लिए पढ़ना आसान हो जाता है। नंबर टू, और किस चीज़ के लिए आसान होता है? ऐसे माइक्रोस्कोपिक एनिमल्स के बारे में या ऑर्गेनिज्म के बारे में जिसे आप आँखों से देख ही नहीं सकते, आ, उनकी जो एक्सटेंडेड पिक्चर्स हैं, बड़ी तस्वीरें हैं, आ, वो जो है हमें पिक्चर्स बुक के अंदर मिल जाती हैं और हम उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं। आ, उसके अलावा पिक्चर बुक में हमें वो चीज़ें भी मिल जाती हैं, आ, वो चीज़ें भी सीन नज़र आती हैं जो बुनियादी तौर पे इवेंट जो हैं इनविजिबल होते हैं। मिसाल के तौर पे जब हम मरीन लाइफ की बात करते हैं तो समुंदर में हम में से मेजॉरिटी लोग तो जा नहीं सकते, नीचे उतर नहीं सकते, तो हम वो चीज़ें नहीं देख पाते जो हम पिक्चर बुक के अंदर देख लेते हैं। पिक्चर बुक के अंदर जो भी हमारे पास इंफॉर्मेशन मौजूद होती है, it should be a high quality information और उसको इस तरीके से मौजूद होना चाहिए जब आप बच्चों को इंट्रोड्यूस करा रहे हैं कि वो क्लियर हो, बच्चों को समझ आए और इस, इस तरीके से ऑर्गेनाइज हो इन्फॉर्मेशन कि उसको पढ़ना, उसको याद रखना, उसको रिटेन करना और सीक्वेंस को याद रखना आसान हो। पिक्चर बुक के साथ कई किताबों के अंदर एक्सप्लेनेशंस भी मौजूद होती हैं और एक्सप्लेनेशन से हमें पता चलता है कि ये जानवर कहाँ एग्जिस्ट करता है या इस जानवर का लाइफ साइकिल क्या है, आ, किस मौसम में और किस जगह का ये जानवर है और किस मौसम में हमें ये नज़र आएगा और इसकी जो स्ट्रगल ऑफ सर्वाइवल है वो कैसी होती है और हमें कैसी दिखती है, वो हम किताबों के अंदर देख सकते हैं। जनरली हम किसी भी जानवर को, आम इंसान, आम बच्चे, मैं और आप, एक्चुअली उसका पूरा लाइफ साइकिल या उसकी स्ट्रगल जो है वो ऑब्ज़र्व नहीं कर पाते। पिक्चर बुक हमें ये अपॉर्चुनिटी देता है। पिक्चर बुक के अंदर लाइफ साइकिल भी होता है। आ, हम पूरे एक जानवर का या जो भी आप आ, पढ़ने जा रहे हैं, चाहे वो इंसेक्ट है, जानवर है या बर्ड है, वो जो भी फॉर्म है, साइंटिफिक फॉर्म, उसका पूरा लाइफ साइकिल जो है हम पिक्चर बुक में देख सकते हैं, जो कि जनरली हम नहीं देख सकते। सो ये अपॉर्चुनिटीज़ हैं, इसके थ्रू बच्चे जो हैं ना सिर्फ आ, वो ऑब्ज़र्व करते हैं, वो एग्जामिन करते हैं, आ, बल्कि वो बेहतरीन कंक्लूजन भी निकाल सकते हैं। इनडायरेक्ट ऑब्जर्वेशंस जो हैं वो क्या हैं? साइंटिफिक जो बुक्स होती हैं, साइंस बेस्ड बुक्स होती हैं, जिनके अंदर तस्वीरें मौजूद होती हैं, आ, उनके अंदर इस किस्म के भी फैक्ट्स मौजूद होते हैं जो आम तौर पे हमें अपनी कंटेंट बेस्ड साइंस की किताबों के अंदर नहीं मिलते। इन किताबों को चूज़ करने का, पढ़ाने का मकसद ही यह है कि वो चीज़ें, वो इन्फॉर्मेशन जो आपकी टेक्स्ट बुक में मौजूद नहीं है, वो बच्चों को पता चले और बच्चे टेक्स्ट बुक से निकल के जो उसके अंदर करिकुलम में कॉन्सेप्ट है उसके बारे में एक्सटेंडेड लेवल पे जाके पढ़ सकें और सर्च आउट कर सकें, ऑब्ज़र्व कर सकें कि ये और चीज़ें क्या है, इसके बारे में क्या इन्फॉर्मेशन है जो टेक्स्ट बुक के अंदर मौजूद नहीं है। सो, जितना बच्चे पढ़ते हैं डेफिनेटली उनके कंसेप्ट डेवलपमेंट उतनी ही बेहतर होती चली जाती है। तो ये बहुत ही बड़ी अक्लमंदी है कि आप साइंस जब पढ़ाने जा रहे हैं स्कूल्स में, मेन स्ट्रीम स्कूलिंग के अंदर, तो उससे रिलेटेड जो स्टोरी बुक्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को हम इंट्रोड्यूस करवाएं ताकि बच्चे उनको फ्रीक्वेंटली पढ़ते रहें और उनकी कॉन्सेप्ट बिल्डिंग होती रहे और उनकी इंफॉर्मेशन डेवलप होती रहे, ताकि जब वो टेक्स्ट बुक में जाके ये कॉन्सेप्ट पढ़ें तो उन्हें ऑलरेडी प्रायर नॉलेज हो और वो आसानी से इन कॉन्सेप्ट को समझ सकें।